वेलकम दोस्तों, आप सभी का Channel TechnicalIntellection में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने पिछले वीडियो में गूगल ऐप की जो सेटिंग है उसके बारे में देखा था, पर वो कंप्लीट नहीं था। तो हम जो बचा हुआ उसका पोर्शन है, यानी जो बची हुई उसकी सेटिंग है, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल ऐप ओपन करना है। उसके बाद आपको मोर पर जाना है। इसके बाद आपको जो सेटिंग्स का ऑप्शन है उस पर जाना है। दोस्तों, जैसा कि हमने इंटरेस्ट तक देखा था लास्ट वीडियो में, यहाँ पर हम गूगल असिस्टेंट से स्टार्ट करते हैं। आपको गूगल असिस्टेंट ओपन करना है। गूगल असिस्टेंट ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। इसमें डिफरेंट कैटेगरी भी है, जैसे कि यू, असिस्टेंट, सर्विसेज, होम। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। सबसे पहले है your data in the assistant, यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा जो डेटा है वो किसके पास है, असिस्टेंट के पास है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन दिख रहा है वेब एंड ऐप एक्टिविटी, जो कि क्या है, ऑन है। नेक्स्ट है आपका ऑडियो रिकॉर्डिंग, फिलहाल पॉज है। तो इस तरीके से आपकी जो पर्सनल डेटा है, यानी आपका जो पर्सनल डेटा है वो असिस्टेंट के पास है। ये किस बेस पर है डेटा, जिस बेस पर आप गूगल पर सर्च करते हैं। नेक्स्ट है आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है निकनेम, बर्थडे, फ़ोन नंबर। तो अगर आप ये सारा जो फील्ड है ये डालते हैं, है ना, nickname, birthday, phone number, तो आपका जो डिटेल है वो असिस्टेंट के पास स्टोर रहेगा, यानी कि सेव रहेगा। नेक्स्ट आपका योर प्लेस, आपका घर कहाँ पे है, आप क्या काम करते हैं, आपका एड्रेस, ये सारा भी जो डिटेल है अगर आप डालते हैं अपना डेटा तो वो किसके पास रहेगा, असिस्टेंट के पास। नेक्स्ट पीपल, यानी फैमिली डिटेल, इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट्स, ये भी आप डाल सकते हैं। इवन आप पेमेंट मेथड भी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका वेदर है, तो ये क्या करेगा, जो वेदर है वो आपको दो कैटेगरी में शो कर सकता है, एक सेल्सियस और दूसरा फ़ारेनहाइट। तो जो भी आप सेलेक्ट करेंगे उस बेस पर ये क्या करेगा, आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ का वो वेदर जो है वो आपको बताते रहेगा। अगला है रिजर्वेशन। यहाँ पर रिजर्वेशन है, ये आपकी ट्रैवलिंग से रिलेटेड है, तो ये भी आप इसमें कर सकते हैं। नेक्स्ट परचेस, आप अपना ट्रांजैक्शन, ये जो सारा डिटेल है वो भी यहाँ पर डाल सकते हैं। ये आपके साथ साथ गूगल के पास भी स्टोर रहेगा। तो ये यू में आता है, यानी कि इस कैटेगरी में। अब असिस्टेंट पर जाते हैं, यानी कि आपका जो असिस्टेंट है, यानी कि गूगल असिस्टेंट जो है वो कौन सा लैंग्वेज यूज़ करेगा, तो ये आप यहाँ से कर सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट तो इंग्लिश है, लेकिन और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं। तो इस तरीके से यानी कि आप अपनी लैंग्वेज को, जो लैंग्वेज आप बोलते हैं वो आप असिस्टेंट से भी बुलवा सकते हैं। नेक्स्ट है आपका वॉइस मैच। यहाँ पर क्या हो सकता है, आपका जो असिस्टेंट है वो क्या करेगा, आपके वॉइस को रिकॉग्नाइज़ कर पाएगा, यानी कि वो पहचान जाएगा कि ये आपकी वॉइस है या किसी और की वॉइस है। तो उसके लिए ये फैसिलिटी दी गई है, आप ये भी कर सकते हैं। ये देखिए अगला है आपका होम कंट्रोल, यानी कि क्या कर सकते हैं आप अपने डिवाइसेस को क्या कर सकते हैं, सारे डिवाइसेस को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे ये आईओटी बेस वर्क करेगा, यानी कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरे क्लाउड से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो आप ये जो फीचर है इसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपका नेक्स्ट है रूटीन्स। आपका जो असिस्टेंट है वो क्या कर सकता है, मल्टीपल चीज़ों पर काम कर सकता है आपके सिर्फ एक कमांड पर। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है गुड मॉर्निंग, बेड टाइम, यानी कि अगर आप ये सारी इन्फॉर्मेशन डाल देते हैं तो आपके एक कमांड पे क्या करेगा गूगल असिस्टेंट आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन बताएगा। ये बिल्कुल उसी तरह वर्क करेगा जिस तरीके से कि ऑफिस पर एक असिस्टेंट होता है जो कि अपने बॉस के लिए वर्क करता है। तो आप ये भी जो फंक्शन है इसका, ये भी जो फीचर है वो आप यूज़ कर सकते हैं। आपका जो असिस्टेंट है या आपकी जो असिस्टेंट है, यानी कि मैं यहाँ पर गूगल असिस्टेंट की बात कर रही हूँ जो कि एक चैट बोट है, वो भी फीमेल वर्जन, वो आपको क्या करेगी, अपडेट करेगी नोटिफिकेशन से। वो आपको क्या करेगी, नोटिफिकेशन प्रोवाइड करती जाएगी। नेक्स्ट है आपका सर्विस। सर्विस में यहाँ पे आप नोट्स और लिस्ट भी बना सकते हैं, अपने शॉपिंग लिस्ट भी मैनेज कर सकते हैं, आप अपने म्यूज़िक को भी ऐड कर सकते हैं, न्यूज़ न्यूज़ भी देख सकते हैं आप, वीडियो फ़ोटोज़ भी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, और कैलेंडर, रिमाइंडर। ये देखिए इसमें बहुत सारी सर्विसेज है जो कि गूगल के द्वारा हमको दी गई है, हम चाहें तो इनका यूज़ कर सकते हैं। लास्ट है होम। ये जो होम और होम मेंबर्स हैं इनके लिए पर्टिकुलर दो ऐप ऐप का यूज़ किया जाएगा जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। नेक्स्ट है वॉइस। देखिए वॉइस के लिए आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं गूगल असिस्टेंट का। उसके बाद स्पोकन रिजल्ट ऑन मीन्स क्या, अगर आप गूगल असिस्टेंट से आप कैसे रिक्वेस्ट करते हैं, वॉइस कमांड के थ्रू करते हैं, तो आपको रिजल्ट किस बेस पर मिलता है, वॉइस के थ्रू मिलता है। तो अगर ये ऑन होगा तो ये तभी आपको जो रिजल्ट है वो वॉइस के थ्रू मिलेगा। नेक्स्ट है ऑफलाइन स्पीच रिकग्निशन। ये सारे लैंग्वेजेस से रिलेटेड हैं, जैसे कि आप कोई भी लैंग्वेज बोले तो आपका असिस्टेंट क्या करता है, उसे रिकॉग्नाइज़ कर लेता है। फॉर एग्जांपल आप हिंदी में कुछ सर्च करते हैं, हिंदी वॉइस कमांड में सर्च करते हैं तो आपको रिजल्ट हिंदी में मिलता है। आप इंग्लिश में सर्च करते हैं तो रिजल्ट इंग्लिश में मिलता है।
तो ये उस बेस पर है। अगला है आपका हाइड ऑफेंसिव वर्ड्स, यानी कि अगर कुछ गलत वर्ड हैं तो उनकी जगह स्टार यानी कि जिसे हम एस्ट्रिक कहते हैं उनका यूज़ किया जाएगा। अगला है आपका वॉइस मैच, यानी कि आप अपने गूगल असिस्टेंट को कब एक्सेस कर सकते हैं, जब आप इस बटन को ऑन करेंगे। जैसे ही आप इस बटन को ऑन करते हैं, आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाइएगा तो क्या हो जाएगा, आपका ये जो ऑप्शन है ये ऑन हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही आप हे गूगल कहेंगे आपका जो असिस्टेंट है वो ऑन हो जाएगा, यानी कि वो आपको सर्विस देने के लिए बिल्कुल रेडी होगा, लेकिन उसके लिए आपको इस बटन को पहले ऑन करना पड़ेगा। अगला है आपका ब्लूटूथ ऑडियो रिकॉर्डिंग, ये भी आप ऑन कर सकते हैं अगर आप ब्लूटूथ से कनेक्ट हैं और आप चाहते हैं कि आपका जो ऑडियो है वो रिकॉर्ड हो, तो उसके लिए आपको इस ऑप्शन को ऑन करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका लैंग्वेज एंड रीजन। यहाँ पर आप लैंग्वेज और अपने रीजन को ऐड कर सकते हैं, आप जहाँ से भी बिलोंग करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों गूगल ऐप की जो सेटिंग है वो वर्क करती है। मुझे पता है कि हम जनरली क्या करते हैं, ऐप में डायरेक्ट यूज़ करना शुरू कर देते हैं, पर इसमें बहुत सी सेटिंग्स है जो कि हमारी हेल्प करती है कि हम किस तरीके से इस ऐप को यूज़ करना चाहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो वीडियो है ये आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल होगा और आपके काम को और भी आसान बनाएगा। Thank you.